Hello friends, welcome to our channel 360 degree engineer. आज की हमारा टॉपिक है voltage related protections in generators. Generators में जो वोल्टेज का रिलेटेड जो प्रोटेक्शंस होते हैं उसका रिलेटेड सारे के सारे इन्फॉर्मेशन आज का वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स। चलो शुरू करेंगे आज की हमारा video. So voltage protection in generators में क्यों चाहिए फ्रेंड्स? जैसा हमको पता है हमारा जो जनरेटर है हमारा जो सिस्टम का साथ कनेक्ट होता है और उसमें जो सिस्टम का वोल्टेज है, ये जो जनरेटर का जो टर्मिनल पे वोल्टेज है उसको हम लोग वी बोलते हैं। हमारा जो टर्मिनल वोल्टेज है हमारा वो टर्मिनल वोल्टेज को रेगुलेट करने के लिए हमारा एवीआर्स रहते हैं, ऑटोमेटिक वोल्टेज रेगुलेटर्स। इसी को हम लोग डी एवीआर का नाम पे भी बोलते हैं। उसके बारे में हम लोग हम लोग बहुत सारे वीडियोस बनाया था पहले, अगर आप मिस हो गए तो वो वीडियोस देख लीजिए फ्रेंड्स, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियोस है वो। और बेसिकली वो डी एवीआर का पर्पज़ यही है कि हमारा जो जनरेटर का केस में जो D A V R for generators के लिए, मोटर्स के लिए अलग पर्पज़ है, लेकिन जनरेटर्स में जो हमारा डी ए वी आर या नहीं है तो ए वी आर जो इंस्टॉल किया जाते हैं उसका जो मेन पर्पज़ है, इसका जो जनरेटर का टर्मिनल वोल्टेज, इसका जो सेट पॉइंट रहता है, इसका जो टर्मिनल वोल्टेज मेंटेन करना है, उस टर्मिनल वोल्टेज को मेंटेन करने के लिए, ठीक है फ्रेंड्स। सो इसका जो मेन पर्पज़ है टर्मिनल वोल्टेज को मेंटेन करने के लिए, ठीक है। जैसे इसका पह-, पहले हम लोग फ्रीक्वेंसी प्रोटेक्शंस का बारे में बताया था, उसमें हम लोग गवर्नर कंट्रोल सिस्टम के बारे में बताया था। गवर्नर कंट्रोल सिस्टम जनरेटर का या नहीं तो टर्बाइन का स्पीड मेंटेन करने के लिए, सो that इसका फ्रीक्वेंसी मेंटेन करने के लिए। ऐसे हमारा जो एवीआर सिस्टम है जनरेटर का टर्मिनल वोल्टेज मेंटेन करने के लिए, सो that generator का टर्मिनल वोल्टेज मेंटेन करके हमारा सिस्टम का पूरा वोल्टेज प्रोफाइल हमको मेंटेन करने के लिए, ठीक है फ्रेंड्स। सो बेसिकली ये हमारा टर्मिनल वोल्टेज है। सो इससे नीचे जो हमको रेटेड टर्मिनल वोल्टेज होते हैं, उससे नीचे जो वोल्टेज होते हैं उसको हम लोग अंडर वोल्टेज होते हैं, ठीक है। उसका जो पर्टिकुलर सेट पॉइंट का ऊपर नीचे हम लोग को कुछ एक्शन लेने पड़ते हैं, उसको हम लोग Under Voltage Protection बोलते हैं। ऐसे इसका जो टर्मिनल वोल्टेज का ऊपर जो इसका स्पेसिफाइड रेंज का ऊपर अगर जा रहा है तो उसमें हम लोग जो प्रोटेक्शन हम लोग अचीव करें, जो प्रोटेक्शन हम लोग लगाते हैं उसको हम लोग Over Voltage Protection बोलते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। आज का वीडियो में ये दोनों का बारे में इन डिटेल समझ लेंगे। सबसे पहले अंडर वोल्टेज है फ्रेंड्स, ठीक है। जैसा हम लोग का जैसा पहले जैसे ये हमको कोई भी प्रोटेक्शन को समझने के लिए वो प्रोट-, ये आपको इंसिडेंट होने का क्या कॉजेस है और वो होने से आपको क्या इफेक्ट पड़ता है आपका जनरेटर पे, जो सिस्टम पे या टर्बाइन पे क्या अंतर पड़ता है, आपको देखने के बाद हम इसको प्रोटेक्शन करना ही नहीं करना हम लोग डिसाइड कर सकते हैं, राइट। सो अंडर वोल्टेज का कॉजेस क्या है फ्रेंड्स, अंडर वोल्टेज रीज़न का। सो जैसे ही हम लोग पहले बताया था, अंडर वोल्टेज का जो मेन रीज़न है बेसिकली अंडर वोल्टेज है। जैसा under voltage basically voltage profile कैसे चेंज होते हैं फ्रेंड्स, ये आपको रिएक्टिव पावर बैलेंस का ऊपर डिपेंड करते हैं। फ्रीक्वेंसी है एक्टिव पावर का बैलेंस का ऊपर डिपेंड करते हैं। जैसे हमारा जो पावर जनरेटेड और पावर जो आपका लोड है, लोड पावर और जनरेटेड पावर सेम है तो इसका फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट मेंटेन होते हैं, ठीक है। ऐसा आपका जो जनरेटेड रिएक्टिव पावर है और जो रिएक्टिव पावर का डिमांड है, अगर ये दोनों को बैलेंस हो रहा, हो रहा है तो इसका जो टर्मिनल वोल्टेज, इसका जो वोल्टेज प्रोफाइल है वो कांस्टेंट मेंटेन होते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। सो अगर आपको कभी भी रिएक्टिव पावर में आपको इम्बैलेंस हो रहे हैं, ठीक है, अगर रिएक्टिव पावर में इम्बैलेंस मतलब क्या है, अगर आपका जो जनरेटेड रिएक्टिव पावर है अगर वो डिमांड रिएक्टिव पावर से जो लोड है उससे कम है तो आपको अंडर वोल्टेज होगा। अगर आपको जनरेटेड रिएक्टिव पावर आपको लोड रिएक्टिव पावर से ज़्यादा है, डिमांड रिएक्टिव पावर से ज़्यादा है तो आपको ओवर वोल्टेज होगा, ठीक है फ्रेंड्स। सो आपको फर्स्ट कंडीशन यही मिल रहे हैं, आपको कभी भी अंडर वोल्टेज हो रहे हैं तो इसका रीज़न क्या है, आपको सडन चेंज ऑफ इसका जो रिएक्टिव पावर का डिमांड है, आपको सडनली अगर रिएक्टिव पावर का डिमांड बढ़ गया, ठीक है, तब आपको अंडर वोल्टेज होगा। सडनली रिएक्टिव पावर डिमांड कैसे बढ़ेगा फ्रेंड्स, जैसा हमारा दो जनरेटर चल रहे हैं, ठीक है, सडनली एक जनरेटर ट्रिप हो गया, पहले वो दोनों जनरेटर आपको दस एम बी ए, दस एम बी आर, दस एम बी आर आपको रिएक्टिव पावर दे रहा है सिस्टम को, ठीक है। अभी सडनली एक जनरेटर ट्रिप हो गया तो दूसरा दो हेल्दी जनरेटर पूरा रिएक्टिव पावर को, को सिस्टम को फीड करना चाहिए, ठीक है। तो इसीलिए क्या हो रहा है, आपको सडनली रिएक्टिव पावर का डिमांड बढ़ गया आपको जनरेटर पे, तब आपको क्या होगा, जनरेटर रिएक्टिव पावर देगा लेकिन आपको मिसमैच तो होगा, उसकी वजह से आपको अंडर वोल्टेज आपको अंडर वोल्टेज आपको क्रिएट करेगा सिस्टम पे, ठीक है। सो जो मेन फर्स्ट रीज़न है आपको sudden increase of reactive power demand का वजह से आपको अंडर वोल्टेज होगा। दूसरा रीज़न है फ्रेंड्स, जैसे हम लोग बताया था, जो इसका वोल्टेज मेंटेन करने के लिए हमारा जो मेन कंट्रोलर है वो हमारा ऑटोमेटिक वोल्टेज रेगुलेटर है। अगर ऑटोमेटिक वोल्टेज रेगुलेटर में कोई भी प्रॉब्लम है, अगर कोई भी माल ऑपरेशन है, कोई भी इश्यू है, कोई भी आपको आ, समस्या है, तो तब भी आपको अंडर वोल्टेज होने का चांस है, राइट फ्रेंड्स। सो इसका कॉजेस वही है, दो ही कॉजेस हो सकते हैं। एक आपका sudden increase of sudden increase of reactive power demand है, ठीक है। दूसरा रीज़न है आपको एवीआर सिस्टम फेलियर या नहीं है तो माल ऑपरेशन हो रहा है तो तब भी आपको अंडर वोल्टेज आपको क्रिएट हो सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। ये दो रीज़न का वजह से आपको अंडर वोल्टेज होगा, ठीक है। इसकी बात आपको कोई भी अगर सिस्टम पे फॉल्ट भी हो रहा है तो तब भी आपको अंडर वोल्टेज होगा। कहीं आपको रिमोट पे या नहीं है तो कहीं सिस्टम जनरेटर का पास है, कभी भी फॉल्ट होता है तो तब भी आपको अंडर वोल्टेज होते हैं, लेकिन आपको वो मोमेंट्री है, ठीक है, मतलब लॉन्ग टर्म के लिए नहीं है, मोमेंट्री होते हैं, इसीलिए वो केस को डिस्कस नहीं कर रहे हैं। वो जैसे ही फॉल्ट क्लियर हो जाता है तो आपको वोल्टेज अपने आप आपको नॉर्मल हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ये दो का केस में आपको अंडर वोल्टेज आपको परसिस्ट होगा ये दोनों का केस में, ठीक है। सो आपको अंडर वोल्टेज तो हो गया, अभी अंडर वोल्टेज होने के बाद आपको क्या प्रॉब्लम हो रहा है वो समझने के लिए आपको पहले अंडर वोल्टेज ऑपरेशन है, अगर आपको अंडर वोल्टेज पे सिस्टम को चला रहे हैं तब आपको क्या प्रॉब्लम है फ्रेंड्स। सबसे पहले आपको अगर आप जनरेटर के लिए देखेगा तो जनरेटर में अंडर वोल्टेज में क्या होगा, आपको अंडर वोल्टेज मतलब आपको रिएक्टिव पावर ज़्यादा जनरेट कर रहे हैं, लेकिन आपका जो एवीआर अगर सही है तो आपको ये इसका विद इन लिमिट में ही इसको चला देगा, राइट। सो विद इन लिमिट में ही चला देगा, लेकिन आपको जनरेटर के लिए ज़्यादा इश्यू नहीं है क्योंकि जनरेटर में आपको बहुत सारे आगे प्रोटेक्शंस भी है, ठीक है। लाइक आपको अंडर वोल्टेज होने के चांसेस है, आपको एक्साइटेशन लॉस होने पे हो सकते हैं, उसमें आपको लॉस ऑफ एक्साइटेशन का प्रोटेक्शन है, या नहीं तो पोल स्लिपिंग होने में आपको अंडर वोल्टेज हो सकते हैं, उसमें आपको पोल स्लिपिंग का प्रोटेक्शन है। सो आपको अलग से अंडर वोल्टेज में प्रोटेक्शन देने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि उसमें ऑलरेडी हमारा सिस्टम का प्रोटेक्शन है, जनरेटर का जो एग्जिस्टिंग प्रोटेक्शन है वो टेक केयर करेगा उस सिचुएशन को, ठीक है। इसीलिए जनरेटर के लिए ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। और इवन जनरेटर का जो एवीआर सिस्टम है उसका सारे लिमिटर्स हैं, ठीक है, और वो आपको जनरेटर का कैपेबिलिटी कर्व का अंदर रखेगा एवीआर सिस्टम, और एवीआर भी अपने इसका लिमिट का अंदर ही रहेगा। सो ना एक्साइटेशन सिस्टम के लिए जनरेटर के लिए ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन क्योंकि अगर आपको अंडर वोल्टेज ज़्यादा परसिस्ट हो रहे हैं तो आपको क्या होगा, एक्साइटेशन सिस्टम इसका फील्ड करंट लिमिट तक चला जाएगा, लेकिन इसका लिमिटर चल रहा है तो उसी पे ही वो चलता रहेगा, राइट फ्रेंड्स। तो आपको जनरेटर के लिए ज़्यादा दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको प्रॉब्लम क्या है फ्रेंड्स, आपको जो एक्साइटेशन सिस्टम कभी भी आपको अंडर वोल्टेज पे ऑपरेट हो रहा है तो आपको ओवर एक्साइटेड रीजन में चलेगा, ठीक, लेकिन मतलब इसका लिमिट्स पे चलेगा। लेकिन हमको पता है फ्रेंड्स, आपको अगर आपको जनरेटर का ऑपरेशन फिलॉसफी अगर देखेगा तो जनरेटर का एवीआर कभी भी मतलब ट्रिप नहीं करने देगा, ट्रिप खुद नहीं होते हैं। पहले आपको हमेशा जनरेटर का ब्रेकर को ट्रिप करेगा, अब जनरेटर ब्रेकर ट्रिप होने का बाद ही एवीआर ट्रिप करेगा, क्योंकि आपको एवीआर का जो ट्रिपिंग में एवीआर का फील्ड ब्रेकर ट्रिपिंग या नहीं है तो एक्साइटेशन ट्रिपिंग में हमेशा इसका जनरेटर का मेन ब्रेकर का इंटरलॉक रहते हैं। जब तक जनरेटर का मेन ब्रेकर ट्रिप नहीं होते हैं तब तक आपका एवीआर सिस्टम को बंद नहीं कर सकते आप, इसका इंटरलॉक रहता है, क्योंकि वो बेसिकली इसीलिए रहते हैं आपको न्यूसेंस ट्रिपिंग अवॉइड करने के लिए, ठीक है। तो इसीलिए आपको जब तक हमारा सिस्टम का साथ जनरेटर कनेक्टेड है तब तक आपको ए वी आर इवन आपका लिमिट पे भी चल रहा है, आपको ए वी आर आपको वर्स्ट केस में चल रहा है, इसको ट्रिपिंग भी करना है तो सबसे पहले आपको जनरेटर को ट्रिप करना है, इसके बाद ही आपको ए वी आर को ट्रिप कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन आपको अंडर वोल्टेज में वहाँ तक आपको ज़रूरत नहीं पड़ता है क्योंकि आपका लिमिटर्स बहुत पहले आ जाता है। लिमिटर्स का बाद हमारा जो अगर लिमिटर्स का ऊपर भी अगर जा रहा है तो वो दोनों में कोई एक सिचुएशन हो सकते हैं, वो आपको लॉस ऑफ एक्साइटेशन हो, हो सकते हैं, उसको आपको लॉस ऑफ एक्साइटेशन का रिले का प्रोटेक्शन टेक केयर करेगा, या नहीं तो पोल स्लिपिंग का कंडीशन हो सकते हैं, वो आपको पोल स्लिपिंग का प्रोटेक्शन दे आपको टेक केयर करेगा, ठीक है। So so basically under voltage होने पे आपको जनरेटर में डायरेक्ट आपको इम्पैक्ट पड़ रहे हैं, लेकिन वो आपको और कोई प्रोटेक्शन से आपको टेक केयर कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन आपका सिस्टम से अगर देखेगा तो सिस्टम में जो आपका जनरेटर जिसमें ट्रांसफार्मर में कनेक्टेड है, ठीक है, उसमें क्या होगा आपको मोर मैग्नेटाइजिंग करंट होगा, और क्योंकि आपको ओनली वोल्टेज क्या हो रहा है, वोल्टेज आपको क्या हो रहा है, कम पड़ रहा है, ठीक है। आपको वी बाई एफ का रेशियो में अभी वोल्टेज कम हो रहा है, सो आपको फ्लक्स कम होगा, लेकिन हमारा मशीन से सारे के सारे कांस्टेंट फ्लक्स मशीन से, सो फ्लक्स कांस्टेंट मेंटेन करने के लिए ये और मैग्नेटाइजिंग करंट खींचेगा। सो ऐसे सिस्टम में कितना भी जनरेटर्स है, कितना भी मोटर्स है, इंडक्शन मोटर्स है, कितना भी, वो सब आपको मैग्नेटाइजिंग करंट ज़्यादा खींचेगा अभी, ठीक है। इसकी वजह से आपको रिएक्टिव पावर डिमांड और बढ़ेगा, इसकी वजह से पूरा सिस्टम में आपको पुअर पावर फैक्टर में चलेगा, ठीक है फ्रेंड्स, पुअर पावर फैक्टर में चलेगा। ये एक प्रॉब्लम है। और दूसरा प्रॉब्लम है आपको जितना भी सिस्टम पे मोटर्स कनेक्टेड है, हमको ऑलरेडी मोटर का रिलेटेड प्रोटेक्शंस का बहुत सारे वीडियोस बनाया था, उसमें हम लोग मोटर का Under Voltage Protection में हम लोग बताया था, कभी भी अंडर वोल्टेज होते हैं सिस्टम पे तब आपको मोटर है बहुत ज़्यादा करंट लेते हैं नॉर्मल करंट से, ठीक है। इवन अगर कोई मोटर को अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं तो इसका स्टार्टिंग टाइम से बहुत ज़्यादा होते हैं मोटर्स का, ठीक है, मोटर का स्टार्टिंग टाइम से ज़्यादा रहते हैं। इसके बाद आपको ये ये सबका वजह से, ये पुअर पावर फैक्टर है, ज़्यादा मैग्नेटाइजिंग करंट का वजह से, और आपका लोड्स भी ज़्यादा करंट खींच रहे हैं अंडर वोल्टेज का वजह से, ठीक है। वो सबका वजह से वोल्टेज ड्रॉप्स और बढ़ेगा, उसकी वजह से और अंडर वोल्टेज होगा, मतलब ये आपको सिचुएशन को और आपको वर्स क्रिएट करेगा, ठीक है। इसीलिए ये, ये इसीलिए क्या है फ्रेंड्स, हमको प्रोलॉन्ग्ड ऑपरेशन है अंडर वोल्टेज, उसकी वजह से आपको क्या होगा, कंप्लीट सिस्टम से आपको इफेक्ट पड़ेगा। इसीलिए आपको कभी भी अंडर वोल्टेज कोऑर्डिनेशन होते हैं, जैसे आपको अंडर फ्रीक्वेंसी ट्रिपिंग होते हैं, ऐसे ही आपको अंडर वोल्टेज का ट्रिपिंग होते हैं कोऑर्डिनेशन वे में, ठीक है, सबसे पहले आपको मोटर से जो नॉन क्रिटिकल मोटर से उसको ट्रिप कर देगा इंस्टेंट, आपको 100 मिली सेकेंड के बाद ट्रिप करेगा जो नॉन क्रिटिकल मोटर से। इसके बाद आपको इसका बाद भी अगर नहीं हो रहे हैं तब आपको क्या करेगा, आपको इनकमर को किट करेगा, आपको लोड को धीरे धीरे काट देगा। जैसा अंडर फ्रीक्वेंसी में जो लोड सेटिंग होते हैं, ऐसा अंडर वोल्टेज में भी लोड सेटिंग होते हैं। वो लोड सेटिंग इसीलिए होते हैं सो that हम लोग रिएक्टिव पावर को, जैसा अंडर फ्रीक्वेंसी लोड सेटिंग में हम लोग एक्टिव पावर को काट के बैलेंस करने के लिए ट्राई कर रहे हैं जनरेशन को और डिमांड को, ऐसा हम लोग under frequency under voltage load shedding में हम लोग क्या करते हैं, हमको लोड को काट के रिएक्टिव पावर जनरेशन को और डिमांड को मैच करने के लिए ट्राई करेगा, सो that इसका वोल्टेज प्रोफाइल को मेंटेन करने के लिए ट्राई करेगा। ठीक है, सो इसीलिए अंडर वोल्टेज लोड सेटिंग है बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं इसमें सिस्टम पे। लेकिन आपका जनरेटर के लिए नहीं, जनरेटर में क्या होता है आपको जैसे पता था, इस सिस्टम का जो अंडर वोल्टेज लोड सेटिंग है वो काम करेगा, वो मोस्टली ट्राई करेगा जनरेटर का वोल्टेज को रिस्टोर करने के लिए। ठीक है, अगर जनरेटर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो क्या करेगा, जनरेटर वोल्टेज को रिस्टोर करने के लिए ट्राई करेगा। ठीक है, अगर जनरेटर में प्रॉब्लम नहीं है फिर भी अंडर वोल्टेज पे ऑपरेट कर रहे हैं, तब आपको जनरेटर के लिए भी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आपका ए वी आर इतना स्ट्रांग है कि ए वी आर अगर आपको मैनुअल पे चल रहा है तो आपको फिक्स्ड फील्ड करंट पे चलेगा, आपको ए वी आर सिस्टम के लिए ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको ऑटो में चल रहा है तो आपको लिमिट पे चलेगा, ओवर एक्साइटेशन का लिमिट पे चलेगा, तब भी आपको कैपेबिलिटी कर्व का अंदर ही रहेगा। तो इसीलिए जनरेटर के लिए ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है जब तक ये आपको फील्ड का एक्चुअल फेलियर या पोल स्लिपिंग है तो, अदरवाइज ये आपको प्रॉब्लम ही नहीं है। ठीक है फ्रेंड, तो आपको लेकिन आपको सिस्टम में प्रॉब्लम है, सो सिस्टम को मैं आपको अंडर वोल्टेज लोड सेटिंग का थ्रू हम लोग वोल्टेज प्रोफाइल को इम्प्रूव करने के लिए ट्राई करते हैं, लेकिन ये लेकिन आपको अंडर वोल्टेज की वजह से जनरेटर में आपको डायरेक्ट कोई प्रॉब्लम नहीं है, टर्बाइन में तो आपको बिल्कुल प्रॉब्लम ही नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको अंडर वोल्टेज में आपको इम्पैक्ट क्या हो रहे हैं, हमारा सिस्टम इम्पैक्ट हो रहे हैं, <coughs> राइट। और दूसरा कंडीशन है हमारा अंडर वोल्टेज में हम लोग ज़्यादा ड्यूरेशन तक, प्रोलॉन्ग ड्यूरेशन तक इसको चलाना भी नहीं है, क्योंकि हमारा <coughs> सॉरी फ्रेंड्स, हमारा जो यूटिलिटी सिस्टम्स हमेशा पता है हमको, जो इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेशन जो 59 इसके हिसाब से हमको वोल्टेज है हमेशा, वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी दोनों है, इसका सप्लाई का दो पैरामीटर्स है, उसको मेंटेन करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसका लोड का परफॉर्मेंस के लिए। ठीक है, इसीलिए हमको वोल्टेज है विद इन प्लस और माइनस टेन परसेंट का अंदर इसको देना ही देना है हमको लोड को। ठीक है, इसीलिए आपको अंडर वोल्टेज में आपको प्रोलॉन्ग ड्यूरेशन तक नहीं चलाना है, क्योंकि आपका लोड का रिलेटेड सिस्टम में जितना भी लोड्स है वो आपको अफेक्ट करते हैं। ठीक है, अदरवाइज आपको जनरेटर का पॉइंट ऑफ व्यू में जनरेटर का ना टर्बाइन के लिए ये प्रॉब्लम है ना एक्साइटर के लिए। एक्साइटर का अगर इसका फील्ड करंट लिमिट पे चल रहा है तो उसमें भी प्रॉब्लम नहीं है, लिमिट पे ही चलेगा।
ठीक है, या टर्बाइन के लिए, जनरेटर के लिए भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन सिस्टम के लिए प्रॉब्लम है। उसी के लिए हम लोग अंडर वोल्टेज का लोड सेटिंग का थ्रू इसको हम लोग इसका सिस्टम को धीरे धीरे वोल्टेज प्रोफाइल इंप्रूव करने के लिए ट्राई करते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो इसका ट्रिपिंग में अगर आप देखेगा तो प्रोटेक्शन क्या करते हैं हम लोग ऑलरेडी बताया था। जनरेटर का पॉइंट ऑफ व्यू में हम लोग हम लोग अंडर वोल्टेज में कोई ट्रिपिंग नहीं देते हैं। अंडर वोल्टेज को सिर्फ और सिर्फ अलार्म के लिए और अनाउंसेशन के लिए यूज़ करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और इसका अंडर वोल्टेज या ओवर वोल्टेज है बेसिकली पीटी बैलेंसिंग स्कीम से। ठीक है, पीटी बैलेंसिंग स्कीम्स का थ्रू हम लोग, क्योंकि हमारा जनरेटर में हमको मल्टीपल पोटेंशियल ट्रांसफार्मर्स रहते हैं, जैसे आपको मीटरिंग पीटी रहते हैं, एवीआर के लिए पीटी रहते हैं, ठीक है, और इसका हमारा जो प्रोटेक्शन के लिए पीटी रहते हैं। ठीक है, तो अगर फॉर एग्जांपल आपको अंडर वोल्टेज डिटेक्ट कर रहे हैं because of PT का फ्यूज़ का फेलियर का वजह से या पीटी का सेकेंडरी एमसीबी का फेलियर का वजह से अगर डिटेक्ट कर रहे हैं तो उसमें आपको ये प्रोटेक्शन ब्लॉक हो जाएगा, क्योंकि पीटी बैलेंसिंग स्कीम से, क्योंकि मल्टीपल सीटी से यहाँ, ठीक है, मल्टीपल पीटी से, एवीआर पीटी है, मेजरिंग पीटी है, प्रोटेक्शन पीटी है। ठीक है, अगर आपको एक्चुअल अंडर वोल्टेज मतलब तीनों पीटी का आउटपुट में आपको वोल्टेज कम है, ठीक है, अगर कोई एक पीटी का आउटपुट में आपको वोल्टेज कम है मतलब आपको उस पर्टिकुलर पीटी का रिलेटेड इश्यू है, इसीलिए आपको बैलेंसिंग स्कीम्स का थ्रू हम लोग इसका अंडर वोल्टेज प्रोटेक्शन को हम लोग ब्लॉक कर देते हैं। ठीक है, अगर आपको पीटी बैलेंसिंग नहीं हो रहे है मतलब आपको एक्चुअली आपको एक्चुअल अंडर वोल्टेज है तो आपको मिनिमम ये तीन पीटी में मिनिमम दो पीटी का सेकेंडरी में आपको अंडर वोल्टेज डिटेक्ट करना चाहिए, वही आपको पीटी बैलेंसिंग स्कीम है। ठीक है, तो आपको मिनिमम दो पीटी में आपको अंडर वोल्टेज डिटेक्ट कर रहे हैं तब भी आपको अंडर वोल्टेज का जो भी एक्शन है वो इनिशिएट होगा, अदरवाइज आपको अंडर वोल्टेज का एक्शन आपको इनिशिएट नहीं होगा। पीटी बैलेंसिंग स्कीम का थ्रू इसको ब्लॉक कर देते हैं। ठीक है, और इसकी बाद अगर एक्चुअली अंडर वोल्टेज है तो उसमें भी हम लोग एक्शन क्या करते हैं, उसमें हम लोग ओनली हम लोग यूज़ करते हैं अलार्म के लिए या नहीं है तो अनाउंसिएशन के लिए यूज़ करते हैं। उसमें हम लोग एक्चुअली हम लोग एवीआर में जाकर देख सकते हैं कोई अंडर वोल्टेज है तो इसका कोई चैनल का इश्यू है तो चैनल चेंज कर सकते हैं आप। ठीक है, नॉर्मली रनिंग कंडीशन में ही चैनल चेंज होकर कर सकते हैं। ठीक है, या नहीं है तो आपका लोड को काट के आपको रिएक्टिव पावर को मैच करा सकते हैं। ठीक है, ऐसा आपको अंडर वोल्टेज को कंट्रोल कर सकते हैं मैन्युअली। आपको प्रोलॉन्ग्ड चलने की वजह से जनरेटर में कोई इश्यू नहीं है, क्योंकि नीचे इसका जो अंडर वोल्टेज का लोड सेटिंग ऐसे ही काम करेगा। ठीक है, अगर वो काम नहीं कर रहे तब भी ये केस आएगा। ठीक है, उस केस में आपको अलार्म या अनाउंसिएशन करेगा, राइट। लेकिन आपको जनरेटर में एक्चुअली प्रॉब्लम है, लाइक आपका लॉस ऑफ फील्ड है या नहीं तो फील्ड फेलियर है, ठीक है। अगर आपको एक्चुअली फील्ड फेल हो गया, जैसे हम लोग फील्ड फेल का प्रोटेक्शन के बारे में अलग वीडियोस बनाया था, पोल स्लिपिंग प्रोटेक्शन के बारे में अलग वीडियोस बनाया था, उसमें आपको क्या इफेक्ट्स होते हैं ऑलरेडी डिस्कस किया था, राइट। लेकिन अगर वो प्रोटेक्शंस अगर अंडर वोल्टेज का अंडर वोल्टेज आ रहे हैं और ये प्रोटेक्शन है, मतलब एक्चुअली ये होने का चांस है, तब आपको अंडर वोल्टेज का थ्रू हम लोग इसको जल्दी फास्ट ट्रिपिंग हम लोग प्रोवाइड करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। वो हम लोग ऑलरेडी इस दोनों प्रोटेक्शंस का स्कीम में ऑलरेडी डिस्कस किया था। सो बेसिकली अंडर वोल्टेज को इंटरलॉकिंग के लिए यूज़ करते हैं, फील्ड फेलियर या नहीं तो पोल स्लिपिंग के लिए, ठीक है। सो आपको एक्चुअली फील्ड फेल है तो हम लोग ट्रिप करेंगे जनरेटर को, पोल स्लिपिंग है तो भी इसका जो एक्शन लेना है वो हम लेंगे, लेकिन सिर्फ और सिर्फ अंडर वोल्टेज पे हमारा जनरेटर में कुछ भी एक्शन हम नहीं, नहीं लेते हैं, ओनली अलार्म और अनाउंसिएशन के लिए यूज़ करते हैं। Okay friend, so under voltage में जनरेटर में कोई ट्रिपिंग नहीं होते हैं, ठीक है। ओनली इंटरलॉकिंग के लिए या नहीं तो अलार्म या अनाउंसिएशन के लिए ही यूज़ करते हैं अंडर वोल्टेज को, ठीक है। सो नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारा इसका जो पिकअप जनरली क्या रहते हैं हम लोग 80% रहते हैं, और इसका जो मिनिमम टाइम डिले है न्यूसेंस ट्रिगरिंग अवॉइड करने के लिए 100 मिली सेकेंड रखते हैं, ठीक है। जो आपको इवन अलार्म अनाउंसिएशन के लिए या नहीं तो इंटरलॉकिंग के लिए ये आपको जनरली सेटिंग हम लोग रहते हैं। कभी कभी आपको 90% भी रखते हैं, सो लेकिन जनरली आपको इसी का रेंज में ही आपको रहते हैं, depends on relay, relay engineer to relay engineer का ऊपर ये आपको चेंज होते हैं, लेकिन जनरली आपको लेस देन 80% तो रखते ही है, ठीक है फ्रेंड्स। सो ये आपको अंडर वोल्टेज का प्रोटेक्शन है। इसके बाद नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारा Over Voltage Protection है, ठीक है। Just similar to under voltage protection है। ओवर Over Voltage Protection होने का कॉजेस क्या हो सकते हैं फ्रेंड्स, सेम है आपको, जैसा अंडर वोल्टेज कब होगा, आपको sudden increase of reactive power demand है, आपको कोई भी जनरेटर ट्रिप होने से हो रहे हैं, ठीक है। ऐसा आपको ओवर वोल्टेज तब होगा, आपको सडन अगर आपको decrease of reactive power demand है, ठीक है, या नहीं है तो सडनली आपको रिएक्टिव पावर जनरेशन बढ़ गया, वो तब आपको होगा। कभी भी आपको सडनली ट्रांसमिशन लाइन कट गया था, ठीक है, सडनली लोड थ्रो अप हो गया, सडनली आपको लोड सेटिंग है जो डिजायर्ड लोड सेटिंग से ज़्यादा आपको अगर कट गया था, अंडर वोल्टेज लोड सेटिंग और फ्रीक्वेंसी लोड सेटिंग ज़्यादा कट गया था, तब आपको क्या होगा, sudden loss of reactive power demand चला गया, सडनली लॉस हो गया रिएक्टिव पावर डिमांड, तब आपको क्या होगा, वोल्टेज आपको रिएक्टिव पावर जैसे मिसमैच हो गया, जनरेशन रिएक्टिव पावर ज़्यादा है तो आपको ओवर वोल्टेज हो जाएगा, राइट फ्रेंड्स, वोल्टेज आपको बढ़ जाएगा। दूसरा ऑब्वियस रीज़न है, अगर आपका एवीआर में अगर आपको कोई भी सिस्टम में फेलियर है, एवीआर का कोई चैनल में इश्यू है, कोई माल ऑपरेशन है, तो तब भी आपको ओवर वोल्टेज आपको हो सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। ये दोनों दो रीज़न का वजह से आपको ओवर वोल्टेज आपको हो सकते हैं।
ठीक है। और तीसरा रीज़न है फ्रेंड्स, जनरली आपको ये आप जनरली आपको स्टार्टअप में देखते हैं जनरली जनरेटर का, ठीक है। सो अगर आपको जनरेटर को ओवर वोल्टेज होने का मेजर इश्यू या ऑपरेटर का गलती है वो, वो क्या होता है हमारा, आप जनरेटर का कभी देखेगा तो जनरेटर का फील्ड में एक पैनल रहता है, एल ए पी टी पैनल का नाम पे रहते हैं, lightning arrester cum potential transformer का पैनल है, राइट। और उसमें आपको पी टी अगर नहीं डाला, ठीक है, जो हम फाइनली क्या है ए वी आर का पी टी है नहीं है तो प्रोटेक्शन पी टी है, उससे हम लोग जो डिसीजन ले रहे हैं बेसिकली पी टी का बेसिस में ले रहे हैं, ठीक है। अगर आपको पी टी लगाया ही नहीं है, ठीक है, पी टी लगाया नहीं है तो क्या होगा आपको ना आपको प्रोटेक्शन डिटेक्ट कर सकते हैं बेसिकली उस केस में आपको अगर पीटी नहीं लगाया, ठीक है, उस केस में आपको ओवर वोल्टेज हो जाएगा, राइट। वो हम आगे इन डिटेल डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स वो क्यों होगा, ठीक है। सो उस केस में भी, वो रीज़न में भी आपको ओवर वोल्टेज हो सकते हैं, राइट। अगर ए वी आर ऑलरेडी ऑटो में ही है और इसका पीटी इंटैक्ट में नहीं है तो तब आपको सिस्टम में ओवर वोल्टेज हो सकते हैं। वो तीन रीज़न का वजह से आपको ओवर वोल्टेज होगा फ्रेंड्स, ठीक है। और इसका अभी ओवर वोल्टेज का वजह से क्या प्रॉब्लम है, ओवर वोल्टेज अगर आपको चल रहा है ओवर वोल्टेज में तब आपको क्या प्रॉब्लम है, सबसे मेजर प्रॉब्लम है फ्रेंड्स आपको ओवर फ्लक्सिंग होगा, क्योंकि flux proportional to V by F है, अभी वोल्टेज ज़्यादा है, ठीक है, उसकी वजह से आपको स्टेटर कोर में और इवन आपका ट्रांसफार्मर्स में भी, जनरेटर ट्रांसफार्मर में भी आपको ओवर फ्लक्सिंग हो जाएगा, सबसे मेन प्रॉब्लम वो है, ठीक है, जनरेटर के लिए, ठीक है। इसके बाद आपको इंसुलेशन है, जो आपको इंसुलेशन डैमेज हो सकते हैं जनरेटर का, ठीक है। ऐसा आपको वोल्टेज देते हैं, वोल्टेज है हमारा सिस्टम का साथ कनेक्टेड है, ठीक है, जनरेटर का, तब ये जनरेटर का ओवर वोल्टेज का वजह से पूरा सिस्टम में ओवर वोल्टेज हो सकते हैं, उसकी वजह से आपको इंसुलेशन डैमेज जो कनेक्टेड सिस्टम में भी हो सकते हैं, ठीक है। सो इसीलिए आपको ओवर वोल्टेज में आपको प्रोटेक्शन देना ही देना है, क्योंकि हमारा इंसुलेशन का कोऑर्डिनेशन होता है और इंसुलेशन का जो इसका रेटेड इंसुलेशन से ऊपर जाना ही नहीं है, उसमें आपको मेजर डैमेज हो सकते हैं, ठीक है, क्योंकि सारे एक ही वोल्टेज पे हमारा पूरा सिस्टम चल रहे हैं, मतलब वोल्टेज प्रोफाइल पे अगर एक जगह ओवर वोल्टेज है तो पूरा सिस्टम में ये रिफ्लेक्ट करेगा, हर जगह इंसुलेशन कोऑर्डिनेशन है, और इससे ऊपर अगर जा रहे हैं तो आपको इंसुलेशन डैमेज हो सकते हैं सिस्टम पे, ठीक है, मल्टीपल लोकेशंस में भी डैमेज हो सकते हैं, इसीलिए आपको जल्दी भी आपको क्लियर करना पड़ेगा ओवर वोल्टेज को, प्रोलॉन्ग्ड आप इसको आपको रह नहीं रख नहीं सकते, ठीक है friend. So over voltage case में हम लोग को क्या करना है, जैसे हमारा ये फॉर एग्जांपल मैं आपको स्टीम टर्बाइन जनरेटर का केस में बता रहा हूँ, ओवर वोल्टेज केस में आपको सबसे पहले कभी भी ओवर वोल्टेज होता है तो इसका दो रीज़न जो आपको बताया था मैं पहले ही, दो रीज़न हो सकते हैं। एक आपका रिएक्टिव पावर डिमांड है, सडनली हो गया तो थ्रो ऑफ हो गया, ये नहीं तो एवीआर का फेलियर है, राइट। सो इसीलिए आपको सबसे ज़्यादा चांसेस एवीआर का ही हो सकते हैं, क्योंकि एवीआर है इतना अच्छा है, ऑटोमेटिक वोल्टेज रेगुलेटर है, अगर वो ऑटो में है तब इसका जो काम ही यही है कि वोल्टेज को मेंटेन करना है। और ये प्योरली इलेक्ट्रिकल रिलेटेड है, इसमें कोई मैकेनिकल रिलेटेड नहीं है। अगर स्टैटिक एक्साइटेशन सिस्टम है तो, इवन ब्रशलेस एक्साइटेशन सिस्टम है तो भी ये compare to governor control system से कंपेयर कर रहे हैं तो ये बहुत फास्ट है, क्योंकि इलेक्ट्रिकल रिलेटेड है। ये सिंपली फील्ड करंट को बढ़ाना है, इसकी थ्रू हमको इसका वोल्टेज को इम्प्रूव करना है या फील्ड करंट को बेसिकली कम करना है, ठीक है। अंडर एक्साइटेड जोन में लेकर जाना है और इसका वोल्टेज को बेसिकली कम करना है, मतलब आपको रिएक्टिव पावर डिमांड को मैच कराना है, यही मेन पर्पज़ है। सो एवीआर अगर सही है तब आपको ओवर वोल्टेज होने का चांस नहीं रहते हैं। सो अगर ओवर वोल्टेज हो रहे हैं मतलब सबसे पहले हमको डाउट करना है एवीआर का ऊपर है। सो इसीलिए आपको हमेशा ओवर वोल्टेज का जो फर्स्ट स्टेज है, दो स्टेज का Over Voltage Protection देना है, ठीक है। वो फर्स्ट स्टेज में हमको एवीआर का चैनल चेंज ओवर करना है, क्योंकि हमको पता है फ्रेंड्स, हम लोग ऑलरेडी ऑटोमेटिक वोल्टेज रेगुलेटर का वीडियोस में हम लोग डिस्कस किया था, एवीआर का हमेशा ड्यूअल चैनल का एवीआर होते हैं, या ड्यूअल चैनल में दोनों चैनल में आपको दोनों ऑटो चैनल भी हो सकते हैं, या ये auto channel one auto channel two manual भी हो सकते हैं, ठीक है। अगर आपको जो एवीआर जिस चैनल पे है, ठीक है, वो चैनल में कुछ इश्यू है, अगर चैनल सही है, एवीआर सही है, तब आपको ओवर वोल्टेज होने का चांसेस ऑलमोस्ट नलीफाई है, ठीक है। ओवर वोल्टेज होने का चांसेस बहुत कम है अगर एवीआर सही है तो, ठीक है। इस अगर आपको ओवर वोल्टेज हो रहा है तो सबसे पहले आपको एवीआर का चैनल चेंज ओवर करना है स्टेज वन में, ठीक है। तो हमको ऑलरेडी पता है हमको इसका पिकअप क्या रखना है, हमको ऑलरेडी पता है वोल्टेज का जो टॉलरेबल लिमिट है, वोल्टेज आपको प्लस आर माइनस टेन परसेंट है, मतलब आपको वन टेन परसेंट तक कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। वन टेन परसेंट तक तो आपको सिस्टम में ऐसे ही चला सकते हैं, सिस्टम में ना इसका जो इफेक्ट बता रहा था उसमें कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा वन टेन परसेंट तक। वन टेन परसेंट तक के लिए ये सब यही है, नॉर्मल ऑपरेशन ही है वन टेन परसेंट तक। तो वन टेन परसेंट का ऊपर है तब भी आपको ये इसका प्रोटेक्शन देना पड़ेगा, राइट। सो वन टेन परसेंट का ऊपर है तो मतलब इसका पिकअप पे हमको ऐसा रखना है greater than one one ten percent है। वो रिलेटिव रिलेटिव Engineer चेंज होते हैं जनरली, कुछ लोग है वन टेन परसेंट ही रखते थे पिकअप, कुछ लोग है वन ट्वेल्व या वन फोर्टीन परसेंट रखते हैं, लेकिन वन फिफ्टीन परसेंट का नीचे रखते हैं, ठीक है। इसका पिकअप है और इसका जो टाइम डिले, जो मिनिमम टाइम डिले हमारा 300 मिली सेकेंड जनरली रखते हैं, राइट। सो अगर ये दोनों हैं, अगर आपको कभी भी वोल्टेज फर्स्ट स्टेज है 110% का ऊपर जा रहे हैं और 300 मिली सेकेंड तक रह रहे हैं, तब आपको तुरंत एवीआर का चैनल चेंज ओवर कर देते हैं स्टेज वन में, ठीक है। स्टेज वन में कोई भी ट्रिपिंग नहीं करते, चैनल चेंज ओवर करते हैं, राइट। सो इसका बाद भी 300 मिली सेकेंड का बाद आपको ऑब्वियसली चैनल चेंज ओवर हो जाएगा एवीआर का। अगर आप, आपको चैनल चेंज ओवर हो गया, इसकी बाद भी अगर आपको ओवर वोल्टेज परसिस्टिंग है, तब आपको क्या करना है, स्टेज टू पे, स्टेज टू पे आपको जनरेटर को ट्रिप करना है। ये बेसिकली क्लास बी का ट्रिपिंग है, ये 86G को ट्रिप करते हैं। 86G में आपको सबसे पहले आपको जनरेटर सर्किट ब्रेकर ट्रिप होते हैं, इसके बाद आपको फील्ड ब्रेकर ट्रिप होते हैं। इसमें आपको आ, इसका टर्बाइन को ट्रिप नहीं करते हैं, क्योंकि ये आपको ओवर वोल्टेज का केस में ये आपको हो सकते हैं हमारा दोबारा इसको एवीआर का छोटा मोटा रिलेटेड इश्यू है या नहीं तो पीटी का रिलेटेड इश्यू है, तो आप इसको नॉर्मल करके दोबारा इसको रीसिंक कर सकते हैं, जनरेटर का वोल्टेज डेवलप करके इसको रीसिंक कर सकते हैं आप। इसीलिए हम लोग क्लास बी का ट्रिपिंग करते हैं, ठीक है। तो इसका स्टेज टू का पिकअप क्या होना चाहिए, इसका पिकअप का ऊपर होना चाहिए और इसका टाइम डिले है 300 मिली सेकेंड का ऊपर तो ऑब्वियसली होना चाहिए, राइट। 300 मिली सेकेंड का ऊपर, इसके बाद एवीआर का चैनल चेंज ओवर ले लिया, इसके बाद एवीआर चैनल का बाद इसका जो एक्साइटेशन का जो टाइम कांस्टेंट है उससे फाइव टाइम्स जो लेते हैं, इसके बाद इसका पिकअप होना चाहिए टाइम डिले, राइट। तो इसीलिए इसका पिकअप जनरली हम लोग 120% रख लेते हैं, 120%, और इसका जो टाइम डिले टू सेकंड रखते हैं, राइट। अगर आपका 110% का ऊपर है, 300 मिली सेकंड का बाद आपको ओवर वोल्टेज में चैनल चेंज ओवर हो जाएगा। सो 300 मिली सेकंड का बाद चैनल चेंज ओवर हो गया, इसके बाद 1.7 सेकंड तक आपको फिर भी अंडर वोल्टेज है, सॉरी ओवर वोल्टेज है, आपको 120% का ऊपर है, ठीक है, तब आपको क्या होगा, 120% का ऊपर पहुंच गया या 120 और इसका ऊपर पहुंच गया, तब आपको क्या होगा, वन से वन पॉइंट सेवन सेकंड का बाद चैनल चेंज ओवर होने के बाद 1.7 सेकंड का बाद, यानी तो टोटल टाइम देखेगा तो दो सेकंड का बाद आपको ये क्लास बी ट्रिपिंग इनिशिएट करेगा। सो इसमें आपको जनरेटर सर्किट ब्रेकर ट्रिप होगा, इसके बाद फील्ड ब्रेकर ट्रिप होगा, राइट फ्रेंड्स। सो ये बेसिकली आपका इलेक्ट्रिकल ट्रिपिंग है, राइट। इसकी बाद कभी-कभी क्या होता है फ्रेंड्स, हमारा ये दोनों तो हो ही गया था, इसकी बाद भी हमको फॉर एग्जांपल इससे भी हमारा एवीआर से इसके थ्रू आपको ट्रिपिंग नहीं कर रहे हैं, ठीक है, जनरेटर ट्रिप नहीं हुआ, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपको ब्रेकर का रिलेटेड इश्यू है नहीं है तो आपका एवीआर का रिलेटेड इश्यू है, ये आपको ट्रिपिंग ही नहीं जा रहे हैं। फॉर एग्जांपल आपको ट्रिपिंग, ये ट्रिपिंग बेसिकली किस में होना चाहिए, आपको रिले में होते हैं अगर आपको ट्रिपिंग नहीं हो रहे हैं, वो होने का दो चांसेस है, या आपको रिले का प्रॉब्लम है या एवीआर का रिलेटेड प्रॉब्लम है, या नहीं तो जनरेटर सर्किट ब्रेकर का रिलेटेड प्रॉब्लम है। ये तीनों केस में अगर नहीं हो रहा है तो वो चांस है। और फोर्थ चांस है, अगर आपको ये ट्रिपिंग रिले है, ट्रिपिंग रिले ऑपरेट कर रहे हैं बेसिकली प्रोटेक्शन पीटी के ऊपर, और एवीआर भी काम कर रहे हैं आपको एवीआर का पीटी के ऊपर, ठीक है। मैं आपको जैसे बताया था इसका पहले, ये चांस आपको स्टार्टअप में बहुत ज़्यादा है, ठीक है। स्टार्टअप में जनरली क्या होता है, हमारा जल्दी जल्दी के चक्कर में आपका पीटी सर्विस में डालता ही नहीं है, ठीक है। पीटी सर्विस में कभी-कभी भूल जाते हैं चेकलिस्ट में, अगर पीटी को सर्विस में नहीं डाला, ठीक है। अगर हमारा जनरेटर का पीटी है जो इसका एलएपीटी में इसका एवीआर पीटी, मीटरिंग पीटी और इसका प्रोटेक्शन पीटी सर्विस में नहीं डाला, ठीक है, सर्विस में नहीं डाला। अगर एवीआर ऑलरेडी ऑटो में है, जब इसका जनरेटर का स्पीड रेटेड स्पीड आ गया, इसके बाद अगर फील्ड ब्रेकर को ऑन कर दिया, तब अगर एवीआर ऑटो में तो ये क्या करेगा, ये इसका रेटेड वोल्टेज, इसका सेट पॉइंट है हंड्रेड परसेंट वोल्टेज है, ठीक है। अगर ये इलेवन के वी का जनरेटर है तो इलेवन के वी उठाने के लिए ट्राई करेगा ये, लेकिन आपको ये फील्ड करंट को इंक्रीज़ करेगा, लेकिन वोल्टेज नहीं बढ़ रहे हैं, तो तब क्या, क्या करेगा एवीआर अपने आप क्या करेगा, एवीआर को वोल्टेज नहीं मिल रहा है तो वो और ज़्यादा वोल्टेज करंट इंजेक्ट करेगा, फील्ड करंट, तो और ज़्यादा वोल्टेज बढ़ेगा, लेकिन एवीआर को फीडबैक नहीं मिल रहे हैं, एवीआर का फीडबैक रिलेटेड इश्यू है। तब आपको एवीआर क्या करेगा, और, और ज़्यादा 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 बूस्ट करता रहेगा, राइट। लेकिन आपको प्रोटेक्शन पीटीपी अगर अंदर डाला नहीं है तो तब आपको क्या होगा फ्रेंड्स, ये प्रोटेक्शन पीटीपी नहीं डाला है तो रिले भी डिटेक्ट नहीं कर सकते ये चीज़ को। ये 120% पहुंच रही है, अगर पीटी लाइन में है तभी आपको रिले रीड करेगा वोल्टेज ज़्यादा है। अगर प्रोटेक्शन पीटी भी लाइन में नहीं है, एवीआर पीटी भी लाइन में नहीं है, तो आपको वोल्टेज और बढ़ता रहेगा, आपको ये डैमेज हो जाएगा, आपको जनरेटर का इसका इंसुलेशन को डैमेज कर ही देगा, राइट। तो ये, ये केस आपको होने का चांस बहुत ज़्यादा है, राइट। तो इसीलिए आपको क्या करना है, क्योंकि इसको आपको डिटेक्ट भी नहीं कर सकते, क्योंकि आप इसको जब आपको इसका नॉर्मल केस में क्या होता है, आपको जब तक फील्ड ब्रेकर ऑन नहीं किया तब तक A V A V R on नहीं किया तब तक इसका वोल्टेज ही नहीं है इसमें आइडियली। तो वोल्टेज नहीं है तो ये ए वी आर को भी नहीं पता चलेगा ये, ये इसका पीटी सर्विस में ये नहीं है, राइट। तो इसीलिए इसको डिटेक्ट करना मुश्किल है। ये ए वी आर क्या करेगा, आइडियली इसका वोल्टेज बढ़ाने के लिए इसका मैक्सिमम फील्ड करंट तक ये, ये लेकर चला जाएगा, लेकिन उतना फील्ड करंट इसका नो लोड का कंडीशन पे ज़रूरत नहीं है। नो लोड में आपको बहुत कम फील्ड करंट चाहिए, लेकिन इसका फील्ड करंट लिमिट तक इसको पहुंचा देगा इसको वोल्टेज बढ़ाने के लिए, उसमें आपको बहुत ज़्यादा वोल्टेज इंजेक्ट हो जाए, बहुत ज़्यादा वोल्टेज डेवलप हो जाएगा, राइट। इसीलिए उस केस को आपको कैटर करने के लिए आपको इर्रेस्पेक्टिव ऑफ रिले का साथ बैकअप में, बैकअप क्या है इनफैक्ट आपको ये मेन ही है। अगर ये आपको इस केस में, इस स्टार्टअप का केस में अगर पीटी सर्विस में नहीं है तो तब आपको कुछ तो कुछ बैकअप प्रोटेक्शन होना चाहिए। उसी के लिए हम लोग सर्ज अरेस्टर्स हम लोग हमेशा रखते हैं, ठीक है। सर्ज अरेस्टर या नहीं है तो लाइटनिंग अरेस्टर बोलते हैं हमको। वो लाइटनिंग अरेस्टर आपको इसका जनरेटर का टर्मिनल में ही रहता है, इसका पहले ही रहता है जनरेटर का। यहाँ ये ब्रेकर का पहले ही इसका जनरेटर का आपको फील्ड में देखेगा तो जनरेटर का टर्मिनल बॉक्स का साथ साथ जहाँ आपको टर्मिनल बॉक्स से केबल जाता है जनरेटर सर्किट ब्रेकर में, इसकी पहले ही आपको एक और पैनल यहाँ दिखते हैं आपको, उसको हम लोग lightning arrester cum potential transformer PT का क्यूबिकल बोलते हैं, ये पीटी क्यूबिकल बोलते हैं यहाँ, ठीक है। उसमें आपको इस इससे टैपिंग लेकर आपको तीन पीटी का कनेक्शन है, आपका ए वी आर का पीटी है और मेजरिंग का पीटी है या प्रोटेक्शन का पीटी का, तीनों को रहते हैं। इसके साथ साथ इत, इसी में ही आपको सर्ज अरेस्टर कनेक्ट हो, हो जाते हैं, ठीक है। ये आपका दो पर्पज़ है, एक आपको ओवर वोल्टेज, जैसे इस ओवर वोल्टेज आया उसमें आपको ओवर वोल्टेज को क्लैंप करने के लिए यूज़ होते हैं, राइट। एक बार ये क्लैंप हो गया तो क्या होगा, सर्ज अरेस्टर यहाँ रहते हैं, अगर सर्ज अरेस्टर एक बार ऑपरेट हो गया तो क्या करेगा, ये जनरेटर का डिफरेंशियल जोन में अंदर आ जाएगा ये, राइट। जनरेटर का डिफरेंशियल जोन में अंदर आ जाएगा तो ये जनरेटर डिफरेंशियल पे ट्रिप हो जाएगा, या नहीं तो कोई भी जनरेटर का ट्रिपिंग में आपको इसमें आ जाएगा और आपको जनरेटर का ब्रेकर को ट्रिप मार देगा, जनरेटर ब्रेकर को और फील्ड ब्रेकर को। मेन यहाँ आपको ब्रेकर ऑन ही नहीं है, generator breaker only field breaker on है। सो आपको सबसे पहले फील्ड ब्रेकर को ट्रिप करेगा, राइट। आपको दोनों को कमांड जाएगा एटी सिक्स जी, आपको मतलब ये इसमें आपको ट्रिप नहीं करेगा, टर्बाइन को ट्रिप नहीं करेगा। इसीलिए आपको इसको क्लास बी ट्रिपिंग में हमको देकर आपको क्या करना है, आपको फील्ड ब्रेकर को मेन यहाँ ट्रिप करना है। अगर फील्ड ब्रेकर को ट्रिप कर कर दिया तो यहाँ वोल्टेज आपको ख़त्म ही हो जाएगा, राइट। सो आपको फील्ड ब्रेकर को आपको ट्रिप करना है। लेकिन आपको कोई भी आपको जनरेटर डिफरेंशियल या नहीं है तो कोई भी जनरेटर का अर्थ फॉल्ट का प्रोटेक्शन अगर ऑपरेट हुआ है तो तब आपको एटी सिक्स यू आएगा, यूनिट ट्रिप आएगा, उसमें आपको तीनों को ट्रिप मार देगा, राइट। सो लेकिन आपको जनरेटर का तो बचा ही देगा सर्ज अरेस्टर, राइट। सो अगर आपको सर्ज अरेस्टर ऑपरेट हुआ है तो फाइनली आपको ट्रिपिंग होगा उसके थ्रू, और अगर वो ट्रिपिंग नहीं भी हुआ है तो भी आपको क्या होगा, सर्ज अरेस्टर इसका पर्पज़ है वोल्टेज है क्लैंप कर देगा। इसका जो सर्ज अरेस्टर का जो रेटिंग है इसके ऊपर वोल्टेज को जाने ही नहीं देगा ये कोई भी कंडीशन पे, राइट। सो वोल्टेज को क्लैंप करने के लिए यूज़ होगा, ये इसका पर्पज़ है। और दूसरा, कोई भी अगर सिस्टम पे सर्ज भी आता है तो उस केस में भी वोल्टेज को क्लैंप करने के लिए सर्ज अरेस्टर यूज़ हो जाते हैं, राइट। सो ये बेसिकली आपको Over Voltage Protection का बैकअप के लिए भी यूज़ हो रहे हैं और आपको लाइटनिंग सर्ज या नहीं तो कोई भी स्विचिंग सर्ज है उस केस में भी आपको वोल्टेज को क्लैंप करने के लिए भी आपको ये यूज़ हो रहा है फ्रेंड्स, राइट। सो ये सर्ज अरेस्टर आपको यूज़ होगा। अगर आपको LAPT का क्यूबिकल में आप देखेंगे तो सर्ज अरेस्टर का साथ साथ एक और रहता है आपको सर्ज कैपेसिटर भी रहते हैं। अगर आप देखेंगे तो ये सर्ज कैपेसिटर का यही पर्पज़ है, जो वोल्टेज बढ़ रहे हैं आपको सडनली बढ़ने नहीं देगा आपको। जैसे आपको कभी भी आपको स्विचिंग सर्जेस या लाइटनिंग सर्जेस होते हैं तो वो आपको सडनली बढ़ जाते हैं, राइट। उसको आपको सडनली बढ़ने नहीं देगा, आपको डिले करेगा, D V by D T को कम करेगा सर्ज कैपेसिटर। क्योंकि कैपेसिटर का क्या पर्पज़ है फ्रेंड्स, कैपेसिटर कहीं पे भी लगाए तो कैपेसिटर है आपको सडनली चेंज ऑफ वोल्टेज को अपोज करेगा, क्योंकि कैपेसिटर जहाँ लगाया तो आपको वोल्टेज सडनली चेंज कभी नहीं होगा, आपको धीरे धीरे ही होगा, राइट। सो सर्ज कैपेसिटर का थ्रू इसका D V by D T को हम लोग कम कर सकते हैं। तो इसीलिए आपको LAPT का क्यूबिकल में आपको PT का साथ साथ सर्ज अरेस्टर भी रहेगा और एक सर्ज कैपेसिटर भी रहेगा फ्रेंड्स, ठीक है। सो ये है हमारा ओवर वोल्टेज का प्रोटेक्शन है, राइट। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा ओवर वोल्टेज और अंडर वोल्टेज का प्रोटेक्शन का फिलोसफी है जनरेटर का केस में। सो ये फ्रेंड्स आज की हमारा वीडियो, हमारा साथ आगे भी बनाते रहिए for more and interesting videos. Thank you friends.